पूरी दुनिया में जब भी इंडिया का जिक्र होता है तो तिरंगा आखों के सामने आ जाता है हमारा नैशनल फ्लैग हमारी पहचान है जो हर जगा हमें रिप्रिजेंट करता है पर अपनी पहचान, अपनी आन, अपनी शान बान को जब मैं सडकों पे गिरा देखता हूँ 15 अगस्त और 26 जैनुरी के बाद स्कूल्स, ग्राउंड्स के बाहर जमीन पे पढ़ा देखता हूँ तो दिल दुखता है, बुरा लगता है और यह आपके साथ भी होता होगा इज़त के साथ संभालने की जिम्मेवारी हम सब की है अगर किसी कारण से फ्लैक खराब हो गया या गंदा हो गया, मतलब ऐसा कुछ भी हुआ जिसकी वज़े से वो तिरंगे की तरह इस्तमाल नहीं किया जा सकता तो उसको इदर उदर रखने की जगा आप फ्लैक को संभान के साथ प्राइवेटली जला सकते हैं उसके लिए एक साफ सुतरी जगा पे आग लगा ले फ्लैक को रूल्स के हिसाब से फोल्ड कर ले याद रहे फ्लैक को आग में फेंकना नहीं है फोल्डेड फ्लैक को इदर के साथ आग में रखना है जब तक फ्लैक पूरी तरह जलना जाए आप शांती से वहां खड़े रहे हाँ अगर किसी कारण से जलाना पॉसिबल ना हो तो आप उस केस में फ्लैक को दफना भी सकते हैं उस केस में भी एक साफ सुत्री जगा पे फ्लैक को रूल्स के साथ से फोल्ड करके एक बायो डिग्रेडिबल बॉक्स में रख सकते हैं और गरिमा के साथ उसको प्राइवेटली दफना सकते हैं सो हर एरिया में कोई एक ग्रूप यां केला इंसान जिम्मेवारी ले ले कि डैमिज फ्लैक्स को इकठा करके इज़त के साथ डिस्पोज कर दिया जाए तो इस साल से हमारे देश का सम्मान सडकों पे नहीं पड़ा होगा दे सलामी इस तिरंगे को जिससे तेरी शान है सर हमेशा उचा रखना इसका जब तक दिल में जान है जैहिंद जैभारत